Very very important listening test मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया है। अगर आपने अभी तक उस लिसनिंग को नहीं करा, डेफिनेटली वहां पर जाएं, जाकर आप जरूर करें। अब बात करते हैं राइटिंग की एंड रीडिंग की। रीडिंग की जो क्लास है आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी। अभी जो हमारी क्लास है ये है राइटिंग टास्क 2 की, कि आप राइटिंग टास्क 2 कैसे लिख सकते हो। बट कोई भी चीज़ है उसको टाइम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप भगवान को मानते हो, चाहे आप अल्लाह को मानते हो, वाहेगुरु को मानते हो, बट उसको भी टाइम देना पड़ता है। अगर उसका टाइम दोगे, उनका नाम जपोगे, देन वो हमें सुख शांति मिलती है और हमारी किस्मत में जो हमारे सपने हम विशेष मांगते हैं वो कंप्लीट होती हैं। And myself Manpreet and you are watching your favourite YouTube channel. इस वीडियो में आप देख सकते हो आपकी स्क्रीन के ऊपर राइटिंग टास्क 2 दिसंबर मंथ में 5 एग्जाम हो चुके हैं, पांचों एग्जाम में 100% प्रेडिक्शन हिट रही है। मींस कि task 2, task 1 and reading plus speaking from our prediction material. Prediction का मतलब होता है कुछ टास्क देने, मींस कि हम 2025 स्पीकिंग के cue card देते हैं, 2025 हम रीडिंग देते हैं, 2025 हम लिसनिंग के लिंक देते हैं। अदरवाइज हम इस चैनल के ऊपर भी लिसनिंग को अपलोड करते हैं। पहले आपने देखा 5 एग्जाम में task 2, task 1 and speaking from our prediction material. अब हम देखते हैं रीडिंग। 3 दिसंबर को 2 रीडिंग के passage from our prediction material. But one thing more that अभी जो एग्जाम है सम टाइम डिस्ट्रिक्ट वाइज भी आता है। बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि sir exam all over India same आता है। No dear, all over India exam same अब नहीं आता। डिस्ट्रिक्ट वाइज भी एग्जाम देखने को मिलता है। जस्ट लाइक 24 अम्बाला में कुछ और था, पंजाब में कुछ और था एंड बंगलौर साइड कुछ और था। बट उस भगवान की कृपा से हमारी प्रेडिक्शन हिट रही है। प्रूफ आपकी स्क्रीन के ऊपर है। एंड ज्वाइन करें IELTS WALA INDIA daily classes के लिए। हमारी क्लासेस की जो टाइमिंग है वो शाम को 4 बजे, शाम को 8 बजे है, ओनली ऑन यूट्यूब के ऊपर। एंड फॉलो कर सकते हो आप इंस्टाग्राम अकाउंट, बिकॉज लिंक आपको वहीं पर अवेलेबल होता है। And whatsapp me for prediction material. Thank you so much for watching in this video. जो आज की हमारी जो क्लास है ये 9 बैंड स्कोर का राइटिंग एसे 2 है, जिसमें आपको सिखाएंगे आज आप कैसे आ सकते हो और इसके 100% चांस है अपकमिंग ielts exam में, बिकॉज आज की डेट के अंदर हम प्रेडिक्शन से ही सब कुछ करवा रहे हैं। जो आपको ऑनलाइन क्लासें दी जा रही हैं ये प्रेडिक्शन से दी जा रही हैं, जो हम प्रेडिक्शन मटेरियल स्टूडेंट्स को देते हैं और जिसके आने के 100% सबसे ज़्यादा चांस होते हैं और उसी के ऊपर हमारी क्लास होती है। तो कंग्रेचुलेशन है सबको, because of first of all हम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस देते हैं। हम क्लासेस का कोई 5000 नहीं लेते, कोई 6000 रुपया नहीं लेते, कोई 7000 नहीं लेते। एटलीस्ट जो ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, चाहे वो ऑफलाइन क्लासेस लेते हैं, आप घर पर बैठकर भी अपना ielts exam क्रैक कर सकते हो। जस्ट आपको एक नीड है, एक ट्रस्ट की, एक विश्वास की। सबसे पहले एक सेल्फ ट्रस्ट आपके लिए होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सेकंड इज़, आप IELTS WALA INDIA चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, सिर्फ हमारी एक यही शर्त है। और आज रात को 8 बजे जो हमारी क्लास होगी वो होगी रीडिंग की, और रीडिंग की क्लास मैं वो करूँगा जो आप कमेंट में बताओगे। जो आप कमेंट में बताओगे मैं रीडिंग की क्लास उसी के ऊपर लेकर आऊँगा। तो must comment in this video और लाइक ज़रूर करें अपने पेरेंट्स की खुशी के लिए, अपने पेरेंट्स की हेल्प के लिए। और कोई शर्त हमारी सिर्फ एक है कि सब्सक्राइब करो चैनल को और ज्वाइन करो Telegram group for more videos. अपनी एक शर्त छोटी सी और है, अपनी पेन और कॉपी अपना साथ लेकर बैठ जाएं, बिकॉज काफ़ी चीज़ें जो होती हैं हम कॉपी के ऊपर पेस्ट करवाते हैं कि आप लोगों की हेल्प हो जाए, बिकॉज कॉपी के ऊपर पेस्ट करना भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं अपनी स्टेटमेंट की, बिकॉज स्टेटमेंट को रीड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्टूडेंट्स को स्टेटमेंट ही समटाइम समझ में नहीं आती। यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल बात करी गई है these days. These days को आप कैसे चेंज कर सकते हो, आप कौन से ऐसे कीवर्ड्स हैं जो आपको अंडरलाइन करने हैं अपने अंडरस्टैंड करने के लिए। बट उससे पहले क्या है कि फर्स्ट जो हमारी स्टेटमेंट है इसको near about four times, four times we should read about it for know about, कि हमें इसको रीड करना चाहिए और इसको अच्छे से जानने के लिए, बिकॉज अगर 4 टाइम्स हम इसको रीड करते हैं देन हमें पता चलता है। जैसे कि these days more father stay at home, these days more father, ज़्यादातर फादर हैं वो स्टे करते हैं घरों के अंदर, take care of their children, अपने बच्चों की देखभाल के लिए। And mothers go to work, जो मदर है उनकी, उनकी माता है वो काम पर जाते हैं। What could be the reason for this, इसके पीछे क्या एक वजह है। Do you believe that this is positive और नेगेटिव डेवलपमेंट। अब यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, यहाँ पर बात कर रहा है एक पेरेंट्स की, यहाँ पर बात कर रहा है चिल्ड्रंस की, कि फादर हैं जो घर पर रहते हैं, मदर काम पर जाते हैं, ऐसा क्यों होता है और इसका पॉजिटिव ट्रेंड क्या है और इसका एक नेगेटिव ट्रेंड क्या है। हमें इसके ऊपर ज़्यादा से फोकस करना है। अब ये मेरी स्टेटमेंट है। अब मैंने क्या किया, जो चीज़ें, जो सिनोनिम्स आप चेंज कर सकते हो उनको आपने चेंज करना है, जो आप चेंज नहीं कर सकते उसको सेम टू सेम आपने अपनी कॉपी पर मतलब लिख देना है। जो आप रियल एग्जाम में बैठे हो, चाहे आप रियल एग्जाम में नहीं बैठे, सेम टू सेम उसको कॉपी कर देना है। बट जो चीज़ आपके माइंड में ऑन द टाइम उस टाइम आ रही है, आपने कोशिश करनी है उसको चेंज करने की। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर क्या लिखा गया है, यहाँ पर लिखा गया है थीज डेज। थीज डेज को किस में चेंज किया, एट द प्रेजेंट टाइम भी लिख सकते थे, नाउ डेज, नाउ डेज में चेंज कर दिया गया। थीज डेज को सेम आपने भी ऐसे ही अपने थीज डेज कीवर्ड्स को चेंज करना है अपनी इंट्रोडक्शन में, बिकॉज आपकी इंट्रोडक्शन ही आपकी हेल्प करेगी आपका राइटिंग में बैंड स्कोर लेकर आने में। अब मैंने these days को ट्रांसलेट कर दिया नाउ डेज में। अब नाउ डेज तो मैंने यहाँ पर लिख दिया, अब मेरे पास नेक्स्ट आइडिया भी होना चाहिए। आपने अपनी कॉपी के ऊपर एक आइडिया लिखना है, एक एग्जाम्पल लिखनी है और उसी को एलेबोरेट करना है। कैसे करना है मैं आपको ये भी सिखाऊंगा इस राइटिंग टास्क टू में। बस आपको टाइम देना होगा अपना आगे बढ़ने के लिए। कोई भी चीज़ है वो टाइम मांगती है। यहाँ पर देख सकते हो more and more women are choosing their career. आप इस लाइन को कॉपी पर भी लिख सकते हो, ओवर मदरहुड मीन्स, मीन्स कि मोर एंड मोर आप यहाँ पर यूथ लिख सकते हो, ह्यूमन बीइंग लिख सकते हो, choosing their career their over motherhood means कि अपने मदरहुड के लिए वो क्या करते हैं, करियर को चूज करती हैं। And more often man are around with the responsibilities related to raising children and caring for the home means कि मोर ऑफन जो मैन है वो फाउंड करते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को रिलेटेड टू चिल्ड्रन, चिल्ड्रन के रिलेटेड जो बढ़ रही हैं अपने घरों में, घरों में उनकी केयर करते हैं और घर की वो देखभाल करते हैं। This trend has been amplified in the recent years, कि जो कुछ लास्ट ईयर्स में ही ये फैलना, फैलना स्टार्ट हुआ है। Feminist movements that have emerged in the recent years claiming the man and woman have the same rights and the same responsibility when it comes feeding their family tables and educating their child. मतलब कि अब दोनों की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अब इसमें क्या लिख दिया गया है कि अब दोनों की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मदर की भी है एंड फादर की भी है, अपनी फैमिलीज़ को केयर करना, उनको अच्छी एजुकेशन देना, उनके साथ अच्छे तरीके से मूवमेंट्स हैं जो उनको हर एक चीज़ को सिखाना, ये कुछ लास्ट ईयर से होने लगा है। बट ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किन की है, इन दोनों की है, मदर एंड फादर की। In this essay I will explain my these phenomena have positive effect on our society, कि इस एसे के अंदर मैं आपके साथ एक्सप्लेन करूंगा एंड पॉजिटिव इफेक्ट जो अवर सोसाइटी के ऊपर ऊपर जा रहा है उसके बारे में हम बात करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो बात करी गई वो मदर के करियर की बात करी गई, यहाँ पर फादर के चिल्ड्रन केयर की बात करी गई। आपने क्या करना है, अगर आपको ऐसा नेगेटिव एंड पॉजिटिव लिखने को मिल जाता है, आपने फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, मैं आपको अंडरलाइन करता हूँ। आप यहाँ पर देखिए नाउ डेज में बात कर कर यहाँ पर जो बात करी गई है वो मदर की बात करी गई है, और यहाँ पर जो यहाँ से, यहाँ से जो बात करी गई है वो फादर की बात करी गई है। मतलब कि एक पॉइंट इसका लिख दिया गया, एक पॉइंट फादर का लिख दिया गया। अब ये दोनों पॉइंट हैं जो, अब यहाँ पर जो दोनों पॉइंट है ये दोनों को प्लस कर दिया गया, मतलब कि इनको मर्ज कर दिया गया। अब दोनों को जोड़ दिया गया कि एक्चुअल में मदर की और फादर की दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। आपने एक लाइन उस चीज़ की लिखनी है, एक लाइन उन दोनों की लिखनी है, एक दोनों की डिफरेंट डिफरेंट लिखनी है। मदर की थिंकिंग डिफरेंट, फादर की डिफरेंट, एंड दोनों को मर्ज कर देना है फिर नेक्स्ट लाइन में, और उसके बाद बोलना है कि मैं एक्सप्लेन करूंगा अपना नेक्स्ट ऐसे। अगर आपको देखने को मिल जाता है पॉजिटिव ट्रेंड और नेगेटिव ट्रेंड, ये दोनों का आपको अगर देखने को मिलता है। अब बात करते हैं बी वन और बी टू की। अब बी वन में मुझे क्या देखने को मिल सकता है और बी टू में मुझे क्या देखने को मिल जाता है। The comments with the fact that women are now taking leading roles in companies affect positivity the household environment and skills, as especially girls grow up looking at the example of their mother being independent and self-sufficient woman that is capable, applicable the supporting their home the same way their dad does. मतलब कि यहाँ पर जो बात कर रहा है वो एक वुमेन टेकिंग की बात कर रहा है, एक गर्ल की राइट्स की बात कर रहा है कि एक जो वुमेन है वो मैंने फर्स्ट ऑफ ऑल एक कंपनीज की तरह काम करती है, वो चाहे वो घर है चाहे वो बाहर है, वो, वो उनका जो पॉजिटिव है, उनका जो एनवायरनमेंट के ऊपर हमेशा पॉजिटिव इफेक्ट ही रहता है, लाइक अपने किड्स के ऊपर, लाइक स्पेशली गर्ल्स हैं जो ग्रो अप करती हैं looking for the mother being independent. वो ज़्यादातर जो गर्ल्स हैं वो इंडिपेंडेंट बनना चाहती हैं या इंडिपेंडेंट वो बनती हैं। सेल्फ सफिशेंट वुमेन जो सेल्फ खुद के लिए खुद कमाते हैं, खुद वो अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी को अंडरस्टैंड करते हैं, उनकी सपोर्टिंग है और होम घरों के अंदर ये सेम वे चलता है उनके फादर का। अभी एक एग्जांपल के थ्रू हमें समझाएंगे कि एक एग्जांपल कैसे आई। मीन्स कि यहाँ पर ये बताया गया है कि एक वोमेन का सबसे बड़ा रोल क्या होता है अपने, चाहे वो कहीं पर वर्क कर रहे हैं वहाँ पर, चाहे वो घर के अंदर, बहुत जगह पर एक different responsibilities by a woman at the अपने किड्स को लेकर, चाहे वो उनका मामला एजुकेशन को लेकर हो, चाहे वो looking forward their future, looking forward वो फ्यूचर को लेकर हो। फॉर एग्जाम्पल that, अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल दी गई है। एग्जाम्पल में अगर हम बात करें in the unfortunate case that, कि जहाँ पर मोस्टली हमें प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है, parents get divorced on their और डिवोर्स्ड और father is unable to work due to the sufficient reason such as a illness और डेथ। कि जब मान लो एक एग्जाम्पल है कि मान लो कि इनकी आपस में बनती नहीं है, इनका डिवोर्स हो चुका है, डे डिवोर्स हो चुके हैं, ये अनेबल हो चुके हैं अपने वर्क से, अपने रीज़न क्या है, ये बीमार हो चुके हैं और इनकी डेथ हो जाती है बिकॉज इनके पास केयर करने वाला कोई नहीं रहता। The mother is Adequately prepare to play her role and vice versa, which creates the atmosphere of confidence and trust in a household. और वहाँ पर जो एक मदर होती है जो प्रिपेयर होती है ऑलरेडी इस रोल को पे करने, इस रोल को मतलब कि अदा करने के लिए, जो उनकी केयर करती है, उनकी हेल्प करती है और एक कॉन्फिडेंस के साथ उस जो ऑल ओवर सिचुएशन को होता है वो संभाल लेती है। अब हमें भी पता है कि जब किसी का डिवोर्स हो जाता है तब उसके पास उसकी सिर्फ मदर ही होती है उसकी केयर करने के लिए, और अगर वाइफ वहाँ से तब चली जाए तो, अगर वाइफ है तो मदर चली जाए तो मीन्स कि दोनों आपस में लाइफ को स्पेंड कर लेते हैं और बच्चे बड़े हो जाते हैं एक दूसरे की केयर करने के लिए। मतलब कि यहाँ पर एक डिवोर्स केस को लेकर एग्जाम्पल दी गई है कि डिवोर्स केस अगर हो जाता है तो उसमें प्रॉब्लम क्या-क्या हमें देखने को मिल जाती है। फर्दर मोर, अब जो नेक्स्ट वन है, further both parents can share nature and children because they spend the same, same amount of time activities when them. कि अगर फादर पेरेंट्स है दोनों, उनका नेचर बहुत अच्छा है, एक दूसरे के साथ उनकी बहुत अच्छी, अ, टाइम स्पेंड होता है, तो वो दोनों एक्टिविटीज़ कर सकते हैं एंड एक्टिविटीज़ के साथ साथ वो दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छा टाइम दे सकते हैं। For example that for instance in the past the Bobby hardly know the father because was the one who was always in the office. मतलब कि पास्ट में boy hardly know this father because he was one who was always in the office. Father हमेशा ऑलवेज ऑफिस में रहते थे, hence only adult they were close with his mother. और ओनली जो उनका बच्चा था वही ज़्यादा क्लोज था अपनी मदर के। Therefore when mothers are not working, जब उनकी माता काम नहीं करते थे, father have the opportunity to establish the connection with their teenager. तब फादर के पास मतलब कि एक अपॉर्चुनिटी थी अपने कनेक्शन को स्टैब्लिश करने के लिए, किसके साथ, विद देयर टीनेजर, अपने ही बच्चों के साथ। मतलब कि अगर कंडीशन देखा जाए दोनों जगह पर सिर्फ एक आइडिया को ही लेबोरेट करा गया है कि आप लोग इसको अच्छे से समझ सकते हैं, आप लोग इसको बता सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए जाए जो बात करी गई है, यहाँ पर पेरेंट्स के नेचर की बात करी गई है, उनके टाइम स्पेंड की बात करी गई है। नेक्स्ट लाइन में बात करी गई अगर फादर ही हमेशा काम पर रहेगा तो मदर घर पर रहेगी तो फादर की जो बच्चों के साथ अटैचमेंट नहीं बन पाएगी, और फादर की अटैचमेंट तब बन पाएगी जब मदर काम पर जाएगी, दोनों एक दूसरे को टाइम देंगे। ऑब्वियसली बात है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं करी गई, जस्ट एक सिंपल वे से लिखा गया है, सिंपल वे से आप लोगों को बताया गया है। नेक्स्ट वन है, अब इसका कंक्लूजन क्या निकलता है, अब इसका सिट्टा क्या निकलता है इस टोटली स्टेटमेंट का। In the conclusion we note that the, the fact that women put their profession above house work gives the father the opportunity to get closer their children. कि मदर के द्वारा अपने प्रोफेशन के ऊपर, अपने काम के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है और फादर को एक अपॉर्चुनिटी दी जाती है अपने बच्चों को क्लोज ज़्यादा जाने के लिए।
Action that is the strength their relation and one on the other hand women look at them equal and independent like man. कि जो मदर है वो लुक आउट करती है इक्वल का और इंडिपेंडेंट होने के लिए। मतलब फादर काम घर पर रहते हैं, मदर काम पर जाती है। टोटल कंक्लूजन ये है कि हाउस इसमें मदर ज़्यादा काम कर रही है बिकॉज फादर अपना ज़्यादा क्लोज हो जाएं अपने बच्चों के और उनको समझ सके, उनकी केयर कर सके, उनको अंडरस्टैंड कर सके और उनको एक बेस्ट करियर, एक बेस्ट फ्यूचर दे सके। और यहाँ पर बी वन में अगर बात की जाए तो यहाँ पर डिवोर्स की बात करी गई थी, अगर डिवोर्स हो जाता है तो उसके बाद क्या कंडीशंस हो जाती हैं, क्या एप्लीकेबल रहता है। फादर कहीं काम करने लायक नहीं रहते, फादर कहीं जा नहीं सकते, वो घर पर ही इलनेस हो जाते हैं, बिल्कुल बेकार हो जाते हैं और उनकी बाद में डेथ हो जाती है। बी वन में बात करी गई है, बी टू में बात करी गई कि दोनों एक साथ टाइम देंगे, बहुत अच्छा करियर, बहुत अच्छा फ्यूचर बना सकते हैं। कंक्लूजन में बात करी गई है कि उनको कैसे रहना चाहिए, कैसे उनका प्रोफेशन है। फादर मदर फादर को टाइम देती है ज़्यादा बच्चों के क्लोज जाने के लिए, उनको इक्वल इंडिपेंडेंट बनाने के लिए, लाइक ए मैन। तो ये था हमारा आज का राइटिंग टास्क टू। उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा से समझ आया होगा और आपको रियल एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा near about six point five band score लेने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। So keep supporting, keep love. I need your support, I need your help. Must subscribe this channel.